Hello everyone, welcome once again in Guddu Grammar Gyan one channel. Okay guys, आज का वीडियो बहुत ही खास है। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको आज प्रोनाउन का अगला पार्ट बताऊंगा जो हमारा चल रहा है करंट टाइम में, Indefinite pronouns, जिसमें इसके पहले हमने आपको यूज़ बताया था ऑल का, और आज का जो यूज़ है इसमें गाइज हम आपको एनी का यूज़ बताएंगे, आ, या फिर एनी से बने हुए कोई भी वर्ड जितना भी यहाँ पे राइट किया गया है इन सभी का आप आसानी से यूज समझ सकते हैं, जिसका प्रयोग आप चाहें तो किसी भी बोर्ड एग्जामिनेशन में, चाहे आप क्लास सिक्स में हो, एट में हो, टेन में हो, ट्वेल्व में हो, किसी भी क्लास में हो, कहीं भी कोई भी Grammar पढ़ रहे हैं या फिर किसी भी competition का एग्ज़ाम के ट्राई आप कर रहे हैं तो वहाँ पे भी इसका यूज अच्छे तरह से आप कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आप जान जाएं कि एनी जो होता है यह एक Indefinite pronouns होता है। Indefinite pronouns का मतलब हमने पहले भी बताया है, वीडियो को जाकर पीछे देख सकते हैं। चैनल को Subscribe करें तभी सारा वीडियो आप मेरे द्वारा पढ़ाया गया देख सकते हैं। और गाइज इस समय में मैं यही चाहता हूं कि आप घर बैठे बैठे सारी की सारी जानकारी को हंड्रेड परसेंट सीखें, Grammar पढ़ें। और साथ में मेरा एक और चैनल है Indian English speaking class Tariyary के नाम से चलता है, जिसमें मैं आपको अंग्रेजी बोलने के तरीके सिखाता रहता हूँ। तो आप इसे ध्यान से देखें और साथ में उसे भी सर्च करें। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत होती है गाइज, इसलिए प्लीज़ यदि आपको वीडियो से थोड़ा भी सहायता मिलती है तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें। आगे बढ़ते हैं। यहाँ सबसे पहले आप देख लेंगे इनका मीनिंग क्या होता है। एनी का मतलब होता है कोई या कुछ। एनी से बनने वाले कुछ और भी शब्द हैं, जैसे एनीवेयर का मतलब होता है कहीं भी, किसी भी जगह। ये सारी चीज़ें तो आप बिल्कुल आसानी से नोट कर सकते हैं देख करके, बिल्कुल आसान शब्दों में यहाँ पे लिखा हुआ है और आसानी से आप समझ सकते हैं। Anyhow, in any case, at any rate, anybody, anything, anywhere. और गाइज एक चीज़ें और जान ले, ये चीज़ें मिलती भी बहुत मुश्किल से हैं, तो ये मैं सर्च करके आपको दे रहा हूँ पूरा hundred percent correct use of any, right. कहीं से भी किसी भी तरह से इसे आप नहीं काट सकते हैं, पूरी तरह से अश्योर्ड नॉलेज है जिसके द्वारा आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो गाइज इसमें कुछ विशेष नोट है, इसको जरा देखेंगे ध्यान से आप। पहला नोट है कि यह एक अनिश्चित सर्वनाम है, याद रखना Indefinite pronouns, ठीक है, जिसका प्रयोग जो होता है वह अनिश्चित मात्रावाचक विशेषण की तरह होता है। अनिश्चित मतलब Indefinite, मात्रा मतलब क्या, नंबर, और विशेषण का मतलब एडजेक्टिव, जिसका हिंदी का इंग्लिश नहीं है मैं उसका इंग्लिश बता दे रहा हूँ, जिसका इंग्लिश का हिंदी नहीं मैं उसका हिंदी बता दे रहा हूँ, उसे आप नोट कर लेना वीडियो को पच करके। आगे बताया जा रहा है कि और इसका जो प्रयोग होता है अफर्मेटिव प्लस निगेटिव। गाइस ये रॉन्ग हो गया है, तो ये निगेटिव नहीं है बल्कि ये इंट्रोगेटिव होगा, ठीक है, इंट्रोगेटिव याद रखिएगा। और अफर्मेटिव प्लस निगेटिव वाला सेंटेंस एक साथ जैसे रहे तब होगा, या फिर निगेटिव में अलग से होता है, राइट, या फिर निगेटिव में अलग से होता है। क्लियर।
ऐसे वाक्य जो होते हैं उसी में इसका विशेष रूप से प्रयोग होता है। कहने का मतलब सिर्फ अफर्मेटिव सेंटेंस में इनका प्रयोग नहीं होता है, ध्यान देना, ठीक है। any ka prayog या एनी से बने हुए किसी भी शब्द का प्रयोग अफर्मेटिव सेंटेंसों में नहीं किया जाता है, याद रखें हंड्रेड परसेंट, राइट। और कहाँ होता है इसको जान लें। वाक्य में जहाँ सिंगुलर या प्लूरल नाउन होता है उसके जस्ट पहले इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है ना। वाक्यों में जहाँ सिंगुलर नाउन या प्लूरल नाउन लास्ट में अधिकतर होता है तो उसके जस्ट पहले इसका प्रयोग किया जाता है वाक्यों में, ठीक। जैसे हम यहाँ पे एग्जाम्पल दिए हुए हैं, एग्जाम्पल में है जैसे can she give any pen, can she give any pen, interrogative sentence है, क्या वह कोई कलम दे सकती है, एक एग्जाम्पल है वाक्यों का, राइट, इसे ध्यान दें। एक और एग्जाम्पल दिया गया है, इसको भी देख लें। Can you carry any mangoes, यह सिंगुलर के लिए था और यह प्लूरल के साथ में है, जैसा कि यहाँ पे बताया गया, ये भी नाउन है और ये भी नाउन है, राइट। तो can you carry any mangoes, क्या आप कोई मैंगोज ले जा सकते हैं। गाइज एनी का मतलब अनिश्चित, अनिश्चित है, कोई या कुछ, ऐसा यहाँ पे इसका मीनिंग निकलेगा, जैसा कि ऊपर मैंने आपको बताया है, राइट। आगे बढ़ते हैं, जैसा बताया गया है बिल्कुल वैसा ही सेम टू सेम आपको ये सारी चीज़ जानकारी दी जा रही है। अगला guys note to, note to में क्या है कि इस शब्द का प्रयोग कभी-कभी क्रिया विशेषण के रूप में वहाँ पे था, किस तरह से यूज किया जाता है, मात्रावाचक विशेषण, अनिश्चित मात्रावाचक विशेषण की तरह, ठीक है ना, के रूप में। और इसमें है कि कभी-कभी इसका प्रयोग क्रिया विशेषण के रूप में किसी कंडीशनल सेंटेंस या फिर निगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव वाक्यों में भी इसका प्रयोग किया जाता है, राइट। बिल्कुल सिंपल है। जैसे एग्जाम्पल में आप ध्यान, दो जगह पे यूज होता है, आपने ध्यान से देखा होगा। एक कहा गया अनिश्चित मात्रावाचक विशेषण के रूप में, या फिर अगला बताया गया है कि क्रिया विशेषण के रूप में किसी कंडीशनल सेंटेंस या निगेटिव में या इंट्रोगेटिव में प्रयोग किया जाता है। जैसे यहाँ पे आप एक सेंटेंस देखेंगे एग्जाम्पल में, I am too tired to run any more, मैं इतना थक गया हूँ कि और आगे नहीं चल सकता, राइट। कुछ आगे करने का मतलब कुछ आगे और नहीं जा सकता, नहीं दौड़ सकता, राइट। लास्ट आपका एग्जाम्पल है कि is your brother feeling any better, क्या आपके भाई को अब कुछ अच्छा लग रहा है या अच्छा महसूस कर रहा है। यह गाइस इस दोनों का सेंटेंस है, इस एग्जाम्पल के एग्जाम्पल दिए गए हैं और यहाँ पे आपका इसका एग्जाम्पल है। तो गाइस इसके अलावा एनी का और कहीं यूज़ नहीं होता है, बिल्कुल एनी और एनी से बने हुए किसी भी शब्दों का यूज़ टोटल आपका यहीं पे मिलता है और इसके अलावा और कहीं नहीं होता है इसका यूज़। आप इसे हंड्रेड परसेंट नोट करें और वीडियो को लाइक करें और साथ में लोगों को शेयर भी करें और I hope कि इससे आपको ज़रूर कुछ ना कुछ मदद मिली होगी। तो प्लीज़ गाइज याद रखें कि अगर सारी जानकारी आप डे बाय डे लेना चाहते हैं तो चैनल को Subscribe जरूर करें, बेल आइकन भी प्रेस करें और आगे देखते रहें और बने रहें हमारे चैनल के साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई चीज़ों के साथ में। तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.